नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसान आंदोलन, प्रत्येक गांव से पाँच किसान करेंगे आठ घंटे रोजाना उपवास। राष्ट्रीय किसान मजदूर संगठन के अध्यक्ष बी एम सिंह ने कहा कि केंद्र के कृषि कानूनों को वापस लेने और न्यूनतम समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी की मांग पूरी होने तक उत्तर प्रदेश के प्रत्येक गांव के पाँच किसान रोज आठ घंटे का उपवास करेंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को संदेश भेजेंगे। बता दें, गणतंत्र दिवस पर दिल्ली में हुई हिंसा के बाद संगठन ने किसान आंदोलन से अपना समर्थन वापस ले लिया था। बाद में रविवार को इसने इक्कीस अन्य किसान संगठनों के साथ मिलकर उत्तर प्रदेश किसान मजदूर मोर्चा का गठन किया। झारखंड की दस हजार युवतियों को नौकरी देगी केपी मिल्स। तमिलनाडु के कोयम्बटूर स्थित textile company KP mills Jharkhand की दस हजार युवतियों को रोजगार देगी। बता दें, इसे लेकर कंपनी ने मंगलवार को राज्य सरकार के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किया। करार के मुताबिक संबंधित कंपनी युवती को टेक्सटाइल में प्रशिक्षण देकर बारह हजार रुपये के मासिक वेतन पर उन्हें नियुक्त करेगी। बता दें, चयनित युवतियों को वहां रहने, खाने, मेडिकल आदि की निःशुल्क सुविधा भी दी जाएगी। आठवीं, नौवीं और दसवीं की परीक्षाएं ऑनलाइन। सरकार ने एक मार्च से कंटेनमेंट जोन के बाहर सभी स्कूलों को कक्षा आठ, नौ और ग्यारहवीं में ऑफलाइन पढ़ाई शुरू करने की अनुमति दे दी है, लेकिन छात्रों की उपस्थिति अनिवार्य नहीं होगी। बता दें, अभिभावकों की सहमति से ही छात्र स्कूल बुलाए जा सकेंगे। वहीं परीक्षाएं ऑनलाइन होगी। बोर्ड परीक्षा के अलावा स्कूलों को ऑफलाइन परीक्षा लेने की अनुमति नहीं दी गई है। सभी कॉलेज व उच्च शिक्षण संस्थानों, सभी कोचिंग सेंटर, कौशल विकास और औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में भी एक मार्च से ऑफलाइन कक्षाएं शुरू करने की छूट दे दी गई है। पत्थलगड़ी मामला, राज्यपाल के समझाने पर भी नहीं माना आदिवासी शिष्टमंडल। पत्थलगड़ी के मुद्दे पर राज्यपाल की समझाने के बाद भी आदिवासी शिष्टमंडल अपनी जिद छोड़ने को तैयार नहीं है। बता दें, शिष्टमंडल ने राज्यपाल से मुलाकात की, मगर वह असंतुष्ट रहे। उनकी जिद है कि हर सूरत में हाई कोर्ट और विधानसभा में पत्थलगड़ी करेंगे। बता दें, अल्बर्ट एक्का चौक और फिरायालाल चौक पर भी पत्थलगड़ी की जाएगी। राज्यपाल ने उन्हें समझाया और संविधान का अध्ययन करने के बाद परामर्श की बात कही, मगर शिष्टमंडल अपनी जिद पर अड़ा रहा। शुद्ध पानी घर घर पहुंचाना सरकार की प्राथमिकता। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने मंगलवार को बाबा बैद्यनाथ की पूजा अर्चना की। पूजा अर्चना के बाद मंदिर परिसर से निकलते वक्त मंत्री ने कहा कि प्रत्येक घर में 2024 तक पानी पहुंचाने का सरकार का संकल्प है। प्रत्येक घर में स्वच्छ पानी पहुंचाना झारखंड की प्राथमिकता में शामिल है। इसके लिए कार्य कर रहे हैं। उन्होंने कार्यकर्ताओं के साथ सर्किट हाउस में बैठक की और देवघर के विकास से संबंधित जानकारी ली।
आदिवासी वोटों के लिए तृणमूल कांग्रेस ने सरना धर्म कोड को लपका, बंगाल चुनाव में बनेगा मुद्दा। जनगणना 2021 में आदिवासी समुदाय के लिए सरना धर्म कोड की मांग पर समर्थन का दायरा अब झारखंड की सीमा से बाहर निकल रहा है। बता दें, झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इस बाबत सबसे पहले पहल की थी। उन्होंने विधानसभा का विशेष सत्र आहूत कर केंद्र सरकार को आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड जनगणना के कॉलम में शामिल करने का प्रस्ताव पारित कर भेजा था। इस निर्णय से जहां हेमंत सरकार का राजनीतिक कदम बढ़ा, वहीं झारखंड के पड़ोसी राज्यों में जनजातीय समुदाय के बीच उन्हें और लोकप्रिय बनाया। बता दें, उनकी सटीक रणनीति का ही प्रमाण है कि भाजपा को इसका समर्थन करना पड़ा। मार्च में 12,000 झारखंड की युवतियों को कपड़ा मिल में नौकरी। झारखंड की 12,000 युवतियों महिलाओं को कोयम्बटूर स्थित केपीआर मिल लिमिटेड में नौकरी का रास्ता साफ हो गया है। इसके लिए श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता की मौजूदगी में श्रम विभाग और केपीआर मिल प्रबंधक के बीच मंगलवार को नेपाल हाउस में एमओयू हुआ। एमओयू के दौरान 10 युवतियों महिलाओं को नियुक्ति पत्र भी सौंपा गया। बता दें, इस मौके पर मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा कि करार की शर्तें के मुताबिक महिलाओं को तेरह हजार रुपये प्रति माह वेतन के साथ आवास और भोजन की सुविधा मिलेगी। किसानों के साथ ऋण माफी के नाम पर धोखा का भंडाफोड़। देश की राजनीति में इन दिनों किसानों का मुद्दा छाया हुआ है। कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी दल खुद को किसानों का सच्चा हमदर्द बताने में जुटे हैं। ऐसे में झारखंड के किसानों के साथ ऋण माफी के नाम पर राजनीति और धोखा का भंडाफोड़ हुआ है। बता दें, राज्य में किसानों को पचास हजार रुपए तक की ऋण माफी का ढोल पीटने वाली कांग्रेस समर्थित Hemant Soren सरकार की पोल खुल गई है। कांग्रेस समर्थित सरकार की हकीकत यह है कि अब तक वित्त विभाग से राशि का आवंटन तक नहीं हो पाया है। मतलब मार्च 2021 तक ऋण माफी के मद में 2000 करोड़ की राशि खर्च करने का दावा करने वाला कृषि विभाग के पास चौवन्नी तक नहीं है। आलम कुछ ऐसा है कि अब कृषि विभाग ने 1000 करोड़ रुपए सरेंडर करने की तैयारी भी कर ली है। बरवा अड्डा में बनेगा कोल्ड स्टोरेज, कृषि मंत्री। राज्य के कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि बरवा अड्डा में शीघ्र ही किसानों के लिए कोल्ड स्टोरेज बनाया जाएगा। बता दें, किसानों की उन्नति के लिए चेंबर ऑफ कॉमर्स का भी गठन होगा। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के माननीय मंत्री बादल मंगलवार को जिला परिषद मैदान में आयोजित कृषि प्रदर्शनी सह किसान संगोष्ठी को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य के किसानों की उन्नति के लिए फसल बीमा योजना शुरू की जाएगी। इससे किसानों को 100 करोड़ रुपए का लाभ मिलेगा। बता दें, राज्य सरकार ने 355 करोड़ रुपए की पशुधन योजना शुरू करने का निर्णय भी लिया है। झारखंड में 50 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 33, पूर्वी सिंहभूम से 9, धनबाद से 1, बोकारो से 2, रामगढ़ से 1, गुमला से 1, खूंटी से 1, सिमडेगा से 1, जामताड़ा से 1 मिले हैं।
झारखंड में लाह की खेती को मिलेगा कृषि का दर्जा, मुख्यमंत्री। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों की महिला किसान लाह की खेती के जरिए बेहतर आजीविका की ओर अग्रसित हो रही है। लाह की खेती से महिलाएं अपने गांव में रहकर अच्छी आमदनी कर रही है। ग्रामीण महिलाओं को प्रशिक्षण देकर लाह की वैज्ञानिक खेती से जोड़ा जा रहा है। झारखंड की तिहत्तर हजार से ज़्यादा ग्रामीण परिवार को लाह की वैज्ञानिक खेती से जोड़ा गया है, जिनमें अधिकतर अति गरीब एवं सुदूरवर्ती क्षेत्र में रहने वाले ग्रामीण परिवार है। यही वजह है कि सीएम Hemant Soren का प्रयास है कि लाह की खेती को कृषि का दर्जा मिले। इसका न्यूनतम समर्थन मूल्य भी सरकार तय करेगी। Hemant Soren के काफिले पर हमला मामले में रांची की वार्ड परिषद का कोर्ट में सरेंडर। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren के काफिले को रांची के किशोरगंज चौक पर रोकने और हमला करने के मामले में वार्ड परिषद सह भाजपा नेत्री रोशनी खलखो ने मंगलवार को कोर्ट में सरेंडर कर दिया। बता दें, रोशनी खलखो रांची के वार्ड नंबर उन्नीस की वार्ड परिषद है। राशन कार्ड नहीं है आधार कार्ड से लिंक तो राशन कार्ड हो जाएगा रद्द। आपका राशन कार्ड आधार से लिंक नहीं है तो जल्द से जल्द अपना आधार कार्ड राशन कार्ड के साथ लिंक करा लें, नहीं तो आपका राशन कार्ड रद्द हो सकता है। बता दें, रांची जिला प्रशासन की ओर से इस संदर्भ में राशन डीलरों को निर्देश दिया गया है कि वैसे लाभुक जिनका राशन कार्ड आधार से लिंक नहीं है उन्हें जल्द से जल्द जोड़ा जाए, ताकि झारखंड की Hemant Soren सरकार की महत्वाकांक्षी कैशलेस पीडीएस योजना को धरातल पर उतारा जा सके। विधानसभा बजट सत्र 26 से कोरोना जांच अनिवार्य। झारखंड की Hemant Soren सरकार वित्तीय वर्ष 2021-22 का बजट आगामी 3 मार्च 2021 को पेश करेगी। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र 26 फरवरी से शुरू हो रहा है। बता दें, कोरोना काल में शुरू हो रहे बजट सत्र को लेकर झारखंड विधानसभा की ओर से सत्र में शामिल होने वाले सभी मंत्रियों और विधायकों को पत्र लिखा गया है कि विधानसभा के बजट सत्र में शामिल होने से पहले कोरोना जांच जरूर करा ले और इस दौरान कोरोना गाइडलाइन का पालन अवश्य करें। कोरोना के बढ़ते मामले को देख रांची जिला प्रशासन सक्रिय। कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए रांची जिला प्रशासन एक बार फिर बृहद पैमाने पर कोरोना जांच अभियान शुरू करेगा। बता दें, सोमवार को उपायुक्त छवि रंजन ने आदेश जारी कर कहा है कि अब शहर में प्रतिदिन सत्रह जगहों पर कोरोना जांच कैंप लगेंगे। इसके अलावा मोबाइल टेस्टिंग वैन से भी लोगों का सैंपल लिया जाएगा। उपायुक्त ने कहा है कि हर रोज कई लोगों के संपर्क में आने वाले लोग जैसे driver, bank fraud desk worker, post office कर्मी, private courier, food delivery boy, hotel staff, नाई, मजदूर, सब्जी विक्रेता तथा एयरपोर्ट व रेलवे स्टेशन में कार्यरत कर्मियों की कोरोना जांच करें।
लालू यादव, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद से जुड़े चारा घोटाला मामले में आरोपियों को गवाह प्रस्तुत करने के लिए सीबीआई की विशेष अदालत ने अंतिम मौका दिया है। इसके लिए 26 फरवरी की तारीख तय की है। बता दें, मंगलवार को सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत में सुनवाई के दौरान बचाव पक्ष ने दो गवाही दर्ज कराई। झारखंड में एक अप्रैल से सभी कक्षाओं के लिए खुल सकते हैं स्कूल। झारखंड में कोरोना संक्रमण नियंत्रण में रहा तो अगले शैक्षणिक सत्र से सभी कक्षाओं के लिए स्कूल खुल सकते हैं। बता दें, इसमें प्री प्राइमरी व प्राइमरी कक्षाएं भी शामिल हैं। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने एक अप्रैल से सभी कक्षाओं के लिए स्कूल खोलने का प्रस्ताव गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग को भेजा है। इस पर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली झारखंड आपदा प्रबंधन प्राधिकार की मंजूरी ली जाएगी। आदिवासी समाज की आस्था को चोट पहुँचा रहे Hemant Soren. विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे ने कहा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren वनवासी समाज को दिग्भ्रमित कर उनकी श्रद्धा को तोड़ने का काम कर रहे हैं। Hemant Soren का बयान देशभक्त व धर्मनिष्ठा वनवासी समाज की आस्था व विश्वास पर चोट पहुंचाने वाला है। विश्व हिंदू परिषद उनके इस बयान की तीव्र निंदा करती है। पेट्रोल डीजल के दाम में वृद्धि के खिलाफ झामुमो निकालेगा एक मार्च को मशाल जुलूस। राज्य की सत्ताधारी पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा पेट्रोल डीजल की कीमतों में उछाल का विरोध करेगी। इसके लिए पार्टी ने व्यापक रणनीति बनाई है। झामुमो के महासचिव विनोद पांडे ने बताया कि 28 फरवरी को झारखंड के सभी जिला मुख्यालयों में मशाल जुलूस निकाला जाएगा। इसके बाद एक मार्च को झामुमो के कार्यकर्ता धरना प्रदर्शन कर विरोध दर्ज कराएंगे। लाह की खेती से तिहत्तर हजार ग्रामीण परिवार को लाभ। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों की महिला किसान लाह एवं लाह की खेती के जरिए बेहतर आजीविका की ओर अग्रसर हो रही है। महिलाओं अपने गांव में रहकर ही अच्छी आमदनी अर्जित कर राज्य में लाह उत्पादन के आंकड़ों में सकारात्मक बदलाव ला रही है। राज्य सरकार द्वारा अत्याधुनिक प्रशिक्षण के जरिए ग्रामीण महिलाओं को लाह की वैज्ञानिक खेती से जोड़कर आमदनी में बढ़ोतरी के प्रयास किए जा रहे हैं। धन्यवाद।